नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ प्रीति और आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे। आइए शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। पठानकोट हमले में मारे गए आतंकवादियों की पहचान के लिए एनआईए इंटरपोल से लेगी मदद। घटनास्थल से हथियार और मोबाइल फोन बरामद। पाकिस्तान में संदिग्धों की धरपकड़ जारी। जम्मू कश्मीर में महबूबा मुफ्ती ने संभाला पीडीपी अध्यक्ष का पद। आज हो सकती है विधायक दल की बैठक। बीजेपी ने की पीडीपी से स्थिति साफ करने की मांग। सुप्रीम कोर्ट का बाल यौन शोषण के मामलों में सख्त सजा का सुझाव। कहा, कड़ा कानून बनाने पर संसद करे विचार, पीड़ित बच्चे की तय हो परिभाषा। इराक में शॉपिंग सेंटर हमले में 18 लोगों की मौत, गोलीबारी और विस्फोट में 50 से ज्यादा लोग घायल। आईएस ने ली हमले की जिम्मेदारी। पर्थ में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पहला वनडे, टॉस जीतकर टीम इंडिया का बल्लेबाजी का फैसला। बरिंदर सरन और मनीष पांडे को टीम में जगह। एनआईए पठानकोट एयरबेस पर हमले करने वाले आतंकवादियों में से चार शवों की पहचान के लिए इंटरपोल से ब्लैक कॉर्नर नोटिस हासिल करेगी। एनआईए की एक टीम मुठभेड़ स्थल पर तलाशी रखे हुए है। यहां से एक ए के सैंतालीस मैगजीन, एक मोबाइल फोन और एक दूरबीन बरामद की गई है। इस बीच इस मामले में गुरदासपुर के पुलिस अधीक्षक सलविंदर सिंह से कल पूछताछ पूरी नहीं हो सकी। आज एनआईए के मुख्यालय में फिर से उनसे पूछताछ की जाएगी। एनआईए पंजाब में सलविंदर सिंह के दोस्त राजेश वर्मा और रसोइये मदन गोपाल से पूछताछ कर रही है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने पठानकोट हमले की जांच के लिए आईबी, आईएसआई, मिलिट्री इंटेलिजेंस और पुलिस को मिलाकर संयुक्त जांच टीम बनाई है। इसके तुरंत बाद छापेमारी में कई लोगों को हिरासत में भी लिया गया। भारत पूरे घटनाक्रम की समीक्षा कर रहा है और कार्रवाई से संतुष्ट होने पर विदेश सचिव स्तर की बातचीत के बारे में फैसला लिया जाएगा।
पठानकोट में आतंकी हमलों के 10 दिनों के बाद पाकिस्तान हरकत में आता दिखा है। भारत की ओर से कार्रवाई के लिए दबाव के चलते पाकिस्तान ने आईबी, आईएसआई, मिलिट्री इंटेलिजेंस और पुलिस की संयुक्त जाँच टीम बनाई है और आतंकवादियों से संबंधित कुछ लोगों को हिरासत में लिया। इनसे भारत की ओर से दी गई फोन कॉल डिटेल के आधार पर भी पूछताछ की जा रही है। इस टीम के सामने पठानकोट हमले के पीछे पाकिस्तान कनेक्शन जैसे मोहम्मद सरगना मसूद अजहर की भूमिका का पता लगाने की चुनौती है। बीजेपी ने कहा है कि भारत के कड़े रुख के बाद पाकिस्तान पहली बार कार्रवाई को मजबूर हुआ है।
जब भी भारत पर हमला होता था किसी भी सरकार के समय में, तो भारत की ये मांग होती थी कि आप ज्वाइंट प्रोब कीजिए, टेररिस्ट के खिलाफ एक्शन लीजिए।
लेकिन कभी गंभीरता से पाकिस्तान ने इस विषय को नहीं लिया। इस बार उन्होंने वो बनाया है। हम ये उम्मीद करते हैं कि आतंकवाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति पर पाकिस्तान चलेगा और जो लोग।
इस मसले को लेकर दोनों देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और नसीर खान जांजुआ लगातार एक दूसरे के संपर्क में बने हुए हैं। सोमवार को ही विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने गृह मंत्री राजनाथ सिंह से उनके आवास पर जाकर मुलाकात की। इसे 15 जनवरी को इस्लामाबाद में प्रस्तावित सचिव स्तर वार्ता से जोड़कर भी देखा जा रहा है। इस बीच रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने आतंकी हमलों को लेकर कड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि आतंकी हमला करने वालों को भी उसके दर्द का एहसास कराया जाएगा।
बेसिक प्रिंसिपल बोल रहा हूँ कि जब तक हम लोग उनको दर्द नहीं पहुंचाएँगे, जो कोई हो, मैं एक स्पेसिफिक इशू में नहीं बोल रहा हूँ, तब तक ऐसे इंसिडेंट कम नहीं होंगे।
अमेरिका की ओर से भी इस दौरान कई बार पाकिस्तान पर दबाव बनाया गया है। अमेरिकी विदेश मंत्री जॉन केरी ने पाकिस्तान से पठानकोट हमले में शामिल तत्वों के खिलाफ कार्रवाई की बात कही थी। इस बीच गुरदासपुर के एसपी सलविंदर सिंह से दिल्ली में एनआईए ने पूछताछ की। एनआईए उसके कुछ और सहयोगियों की भी जांच कर रही है। एक जनवरी को तड़के आतंकियों ने पठानकोट एयरबेस पर हमला कर दिया था, जिसमें सात जवान शहीद हो गए थे, जबकि कई दिन तक चले ऑपरेशन के बाद सभी छह आतंकियों को मार गिराया गया था।
आकलन इस बात का हो रहा है कि भारत की तरफ से पाकिस्तान को जो तथ्य प्रदान किए गए हैं और प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जो वादे किए हैं, कार्रवाई उसके मुताबिक हो रही है या नहीं, विदेश सचिव स्तर की बातचीत का भविष्य इसी बात पर निर्भर करेगा। राज्यसभा टेलीविजन के लिए दिल्ली से अखिलेश सुमन।
जम्मू कश्मीर में महबूबा मुफ्ती ने कल पीडीपी अध्यक्ष का पद संभाल लिया। आज पार्टी विधायक दल की बैठक हो सकती है। उधर बीजेपी महासचिव और जम्मू कश्मीर के प्रभारी राम माधव ने सरकार गठन पर गेंद पीडीपी के पाले में डालते हुए कहा है कि सरकार गठन के लिए कोई शर्त नहीं होगी।
जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री रहे मुफ्ती मोहम्मद सईद के निधन के बाद पारंपरिक शोक का वक्त भी बीत चुका है, लेकिन अभी तक राज्य में नई सरकार के गठन पर स्थिति साफ नहीं है। राज्य में बीजेपी पीडीपी की सरकार चल रही थी और बीजेपी महबूबा मुफ्ती के नाम पर भी सहमत है, लेकिन बावजूद इसके इस देरी ने कहीं न कहीं बीजेपी को चिंतित किया है।
कब तक बन पाएगी इसका उत्तर मेरे पास नहीं है। हमने एक अच्छा उद्देश्य लेकर आठ महीना पहले जम्मू कश्मीर को एक अच्छा स्थायी सरकार जो डेवलपमेंट ओरिएंटेड हो, जम्मू कश्मीर के हित में हो, ऐसी एक सरकार देने का एक संकल्प लेकर हम दोनों पार्टी साथ आए थे मुफ्ती साहब के लीडरशिप में। आज मुफ्ती साहब नहीं रहे हैं। अब इस अरेंजमेंट को ब्रॉडली जारी रखने के पक्ष में हम हैं।
हालाँकि रविवार को ही महबूबा मुफ्ती ने पीडीपी विधायक दल की बैठक ली, लेकिन उनके सीएम बनने में हो रही देरी के कारण जम्मू कश्मीर की राजनीति में अटकलों का बाजार गर्म हो गया है। शनिवार को कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के बाद केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने महबूबा मुफ्ती से मुलाकात की थी, लेकिन पीडीपी ने सरकार गठन पर सस्पेंस बरकरार रखा है।
पार्टी की जो सीनियर लीडरशिप है वो अपने काम में जुटी हुई है, लोगों के साथ एक कमिटमेंट है, एक वादा है पीडीपी का, और वो उस पर काम कर रहे हैं। सरकार बनेगी, और बहुत जल्द बनेगी, this way or that way सरकार बनेगी। और महबूबा जी जो हैं हमारी बहन, वो पार्टी की लीडर हैं इस वक्त और वो चीफ मिनिस्टर बनेंगी, वही चीफ मिनिस्टर हैं भी।
हालाँकि जानकारों की माने तो महबूबा मुफ्ती सत्ता की बागडोर संभालने से पहले बीजेपी को स्पष्ट संकेत देना चाहती हैं कि सरकार उनकी मर्जी से ही चलेगी। राज्य में सत्तासी सदस्यों वाली विधानसभा में पीडीपी के 28, बीजेपी के 25 विधायक, कांग्रेस के 12, नेशनल कॉन्फ्रेंस के 15 विधायक हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
BJP ने मालदा के कलियाचक हिंसा को लेकर पश्चिम बंगाल सरकार पर राष्ट्रीय सुरक्षा से खिलवाड़ का आरोप लगाया है। पार्टी ने टीएमसी ने पाँच सवाल भी पूछे हैं। कल मालदा पहुँची बीजेपी की तीन सदस्यीय समिति को रेलवे स्टेशन से ही वापस भेज दिया गया था।
सोमवार सुबह छह बजे मालदा रेलवे स्टेशन पहुँची बीजेपी नेताओं की तीन सदस्यीय टीम का सामना भारी पुलिस बंदोबस्त से हुआ। बीजेपी नेता कलियाचक जाना चाहते थे, लेकिन पुलिस ने धारा 144 का हवाला देकर उन्हें बैरंग कोलकाता भेज दिया।
We also want to know about the circumstances and the facts and the chain of events, what was happened here. But unfortunately, we are not allowed to go there.
BJP ने टीएमसी सरकार पर वोट बैंक की राजनीति का आरोप लगाया और पाँच सवाल पूछे। बीजेपी ने सवाल किया कि ममता सरकार अराजकता खत्म करने के लिए कदम क्यों नहीं उठा रही है? क्या कलियाचक पुलिस स्टेशन में हमला सबूत मिटाने के लिए था? अफीम की खेती करने वालों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है? अगर लड़ाई बीएसएफ से थी तो बीएसएफ के बैरिकेड्स जलने से कैसे बचे और राज्य सरकार ने तुरंत कार्रवाई क्यों नहीं की?
कोई भी सेकुलर राज्य होगा वो कभी भी ये अलाउ नहीं करेगा कि लोग सांप्रदायिकता का जहर बोएँ, लीफलेट्स बांटें, जिसके अंदर कम्युनल प्रोवोकेशन करें, उसके लिए वो रोक करेगा। मगर ऐसा ममता जी ने किया नहीं। क्यों नहीं किया? क्योंकि वो वोट बैंक की राजनीति करती हैं।
टीएमसी ने कहा कि कलियाचक हिंसा आपराधिक वारदात थी, न कि सांप्रदायिक, और 10 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है।
This is part of the BJP RSS's SIN 100 strategy. By SIN, I mean CIN 100. What is CIN? It means communally insensitive narrative.
CPM का आरोप है कि बीजेपी और टीएमसी विधानसभा चुनाव के लिए सांप्रदायिक ध्रुवीकरण कर रहे हैं।
मालदा की उस भयानक घटना के बाद टीएमसी और टीएमसी सरकार चाहती है कि इस प्रकार के ध्रुवीकरण हो, तो ये बहुत ही खतरनाक है बंगाल के लिए।
3 जनवरी को कलियाचक में हिंदू महासभा के नेता कमलेश तिवारी के बयान के विरोध में लोग सड़कों पर उतरे थे। इस दौरान हिंसा में पुलिस थाने को फूंक दिया गया और कई वाहनों में आग लगा दी गई थी। रासुका के तहत कमलेश तिवारी जेल में बंद हैं। प्रणव गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
केजरीवाल सरकार पर बीजेपी ने एक बड़ा आरोप लगाया है। बीजेपी का आरोप है कि दिल्ली सरकार ने एक आईएएस अधिकारी पर डीडीसीए मामले में वित्त मंत्री अरुण जेटली का नाम शामिल करने के लिए दबाव बनाया। उस आईएएस अधिकारी का वो लेटर भी सामने आया है जिसमें मामले की शिकायत केंद्रीय गृह सचिव से की गई है।
दिल्ली सरकार में विजिलेंस सेक्रेटरी चेतन वी सांघी का ये लेटर बीजेपी के लिए किसी हथियार से कम नहीं है। बीजेपी अब इसके जरिए दिल्ली सरकार पर आरोप लगा रही है। बीजेपी का कहना है कि लेटर में जिस वीआईपी का नाम डालने का दबाव बनाया गया था, वो नाम वित्त मंत्री अरुण जेटली का है।
और अब दूध का दूध पानी का पानी हो गया चेतन सांघी की चिट्ठी के बाद कि मेलाफाइड इंटेंशन से आप जानबूझ करके केंद्र सरकार के फाइनेंस मिनिस्टर को इसमें आप फंसाना चाहते थे। अब इसके बाद तो इनकी कोई मॉरलिटी रह नहीं चाहती, कोई शालीनता रह नहीं जाती। तो मुझे लगता है कि नैतिकता के आधार पर केजरीवाल साहब को तुरंत इस्तीफा दे देना चाहिए।
उधर दिल्ली सरकार का कहना है कि डीडीसीए मामले की जांच के लिए गोपाल सुब्रमण्यम आयोग का गठन किया गया है और जांच के बाद ही सच्चाई सामने आएगी। दिल्ली सरकार ने ही पहले सांघी की अध्यक्षता में इस मामले की जांच के लिए कमेटी बनाई थी, जिसने अपनी रिपोर्ट में डीडीसीए में अनियमितताओं की बात तो मानी थी, लेकिन किसी का नाम नहीं लिया था। अब सांघी का आरोप है कि दिल्ली सरकार ने रिपोर्ट में एक वीआईपी का नाम डालने का दबाव बनाया था। सांघी ने 28 दिसंबर को केंद्रीय होम सेक्रेटरी को चिट्ठी लिखकर अपनी नियुक्ति केंद्र सरकार में करने की गुजारिश की है। इस चिट्ठी में दबाव बनाने वाली बात भी लिखी गई है।
देखिए, सारे तथ्य सामने हैं, क्या क्या हुआ और क्या नहीं हुआ है, उसी की जांच के लिए तो आयोग बना है। जांच होगी तो सारे तथ्य सामने आ जाएंगे।
केंद्र सरकार ने दिल्ली सरकार के बनाए सुब्रमण्यम आयोग को पहले ही असंवैधानिक करार दिया है। हालांकि दिल्ली सरकार ने केंद्र के इस फैसले को मानने से इनकार कर दिया है। अनु दीवान, Rajya Sabha TV.
कांग्रेस महासचिव दिग्विजय सिंह ने केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाते हुए मंत्रिमंडल से बर्खास्त करने की मांग की है। कांग्रेस महासचिव के मुताबिक गडकरी ने अपने प्रभाव का बेजा इस्तेमाल करते हुए जम्मू कश्मीर में कंपनी को सुरंग बनाने का ठेका दे दिया। हालांकि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री ने भ्रष्टाचार के सभी आरोपों को खारिज किया है।
कांग्रेस महासचिव दिग्विजय सिंह ने सोमवार को कहा कि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री ने कश्मीर में आईआरबी नाम की कंपनी को ठेका देते वक्त सीवीसी के दिशा निर्देशों का उल्लंघन किया है। उन्होंने कहा कि अजीब बात है कि जम्मू कश्मीर में 14 किलोमीटर सुरंग बनाने की परियोजना के लिए बोली लगाने वाली एकमात्र कंपनी आईआरबी थी।
On issues of corruption.
कांग्रेस महासचिव के मुताबिक दस हजार पचास करोड़ रुपए का ये ठेका शीर्ष स्तर पर भ्रष्टाचार का स्पष्ट मामला है।
Zojila pass tunnel Jammu Kashmir में बीओटी प्रोजेक्ट का IRB infrastructure development developers limited को दिया है और इसमें मुख्य बात यह है कि श्री दत्तात्रेय म्हैसकर जो हैं, जो आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपर्स लिमिटेड के मालिक हैं, उनके नितिन गडकरी जी से अकाट्य संबंध रहे हैं, बिजनेस डीलिंग्स भी रही हैं।
हालाँकि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री ने भ्रष्टाचार के आरोपों को खारिज कर दिया। उन्होंने कहा कि मंत्रालय ने ठेका देने के लिए पारदर्शी ई निविदा प्रणाली को अपनाया और भ्रष्टाचार के आरोप पूरी तरह झूठे हैं।
हमारे डिपार्टमेंट में कोई भी काम ई टेंडर के सिवा नहीं होता। जो टेंडर एक बार निकला था तब भी एक ही पार्टी आई थी, आज भी निकला तो भी ई टेंडर से ही आया। पूरे दुनिया को ग्लोबल टेंडर वर्ल्ड लेवल पर बना है और मैं फेवर करके कभी किसी को हम टेंडर नहीं देते और कभी ऐसी बात नहीं होती। मेरा बेटा उस कंपनी में कोई डायरेक्टर नहीं, मेरा एक रुपए का शेयर नहीं, मेरा उसके साथ कोई संबंध नहीं। आप ये झूठी बातें इतने बार लिख चुके, कुछ निकला नहीं, मुझे सबने क्लीन चिट दी और दिग्विजय सांग ने जितने बात बताई थी उसके जवाब भी मिले हैं और मुझे इन्हीं के सरकार के समय इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने चिट दी कि मेरा कोई संबंध नहीं।
नितिन गडकरी ने आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपर्स में उनके बेटे के निदेशक होने की बात को भी गलत बताया। गडकरी ने दावा किया कि यूपीए सरकार के दौरान ही इस मामले में उन्हें क्लीन चिट मिल चुकी है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने कहा है कि धीरेन्द्र सिंह कमेटी के सुझाव के बाद रक्षा खरीद प्रक्रिया यानी डीपीपी में बदलाव किए गए हैं और वरिष्ठ अधिकारी अगले दो हफ्ते में मसौदे की गहराई से जांच कर लेंगे। पर्रिकर ने कहा है कि फिलहाल खरीद से ज्यादा जोर प्रक्रिया पर है और इसे बदला जाएगा। 2000 करोड़ रुपए तक के सौदे रक्षा खरीद परिषद की परिधि में नहीं आएंगे। फिलहाल ये सीमा 300 करोड़ रुपए है। रक्षा मंत्री ने कहा कि नई रक्षा खरीद नीति जल्द ही जारी होगी और इसमें मेक इन इंडिया पर विशेष जोर दिया गया है।
Won't be using a product which is used by Europeans uh, may not be very useful because the temperature there are different, the environment is different, style of use is different. Many times they use and throw, we use it multiple times. So we have to go by our requirement. I think many indigenous development is taking place and uh, we need to encourage it. Make in India is an uh, mindset. Unless you really get it uh, plugged in your mind.
खबरें जारी है, हम लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
घटम, प्राचीन दक्षिण भारतीय ताल वाद्य, जब बजता है तो सृष्टि के पांच तत्वों धरा, जल, वायु, अग्नि और आकाश के स्वर को इसकी धुन में किया जा सकता है महसूस। घटम पर उंगलियों और हथेली के थाप से उत्पन्न हुई स्वर तरंग पैदा करती है अद्भुत ताल।
सुप्रीम कोर्ट ने बढ़ते बाल यौन शोषण के मामलों पर चिंता जताई है। साथ ही सुझाव दिया है कि संसद ऐसे मामलों में दोषियों के लिए कड़ी सजा करने पर विचार करे। कोर्ट ने कहा है कि दुष्कर्म के अपराध में बच्चा शब्द को फिर से परिभाषित किया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को महिला संगठनों की एक याचिका पर सुनवाई के दौरान ये बात कही है। सुप्रीम कोर्ट ने केरल के सबरीमाला मंदिर में महिलाओं के प्रवेश पर सबरीमाला ट्रस्ट से जवाब तलब किया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर 10 साल पुरानी याचिका पर सुनवाई के दौरान कहा कि महिलाओं का मंदिर में जाना उनका संवैधानिक अधिकार है। हालाँकि मंदिर की मौजूदा परंपरा के मुताबिक 10 से 50 साल की महिलाओं की एंट्री पर बैन है। केरल के यंग लॉयर्स एसोसिएशन की तरफ से इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में 2006 में पीआईएल दाखिल की गई थी। इस मामले की अगली सुनवाई 8 फरवरी को होगी। दिल्ली हाई कोर्ट ने सम विषम नियम पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। अब दिल्ली में यह नियम 15 जनवरी तक लागू रहेगा। शुक्रवार को कोर्ट ने इस पर फैसला सुरक्षित रख लिया था। सुनवाई के दौरान दिल्ली सरकार ने दावा किया था कि इस नियम के लागू होने से राजधानी में प्रदूषण कम हुआ है।
सम विषम नियम पर दिल्ली हाईकोर्ट के फैसले के बाद अब ये नियम 15 जनवरी तक लागू रहेगा। कोर्ट ने अपने फैसले में सरकार के नोटिफिकेशन में दखल देने से इनकार कर दिया है। इस मामले में अगली सुनवाई सिर्फ विशेष रूप से सक्षम लोगों की याचिका पर ही होगी। कोर्ट ने बाकी दूसरी याचिकाएँ खारिज कर दी हैं।
कि नोटिफिकेशन के चैलेंज में हम भी फॉर द टाइमिंग इंटरफेयर नहीं कर रहे हैं और जहाँ तक पॉइंट्स जो सारे रिट पिटीशन में लिए गए हैं वो सारे पॉइंट्स गवर्नमेंट को कंसिडर करने चाहिए अगर फ्यूचर में वो इस ऑड इवन स्कीम पे इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं।
शुक्रवार को हाईकोर्ट ने मामले पर अपना फैसला सुरक्षित रखा था। पिछली सुनवाई के दौरान दिल्ली सरकार ने इस पर अपना पक्ष रखा था। सरकार ने कहा था कि ऑड इवन पर अमल से दिल्ली में प्रदूषण कम हुआ है। हालाँकि याचिकाकर्ताओं का दावा था कि सरकार ने गुमराह करने वाले आंकड़े पेश किए हैं। कोर्ट के आदेश का दिल्ली सरकार ने स्वागत किया है।
मैं हाई कोर्ट को धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने दिल्ली वालों के हित में, दिल्ली के बच्चों के सांसों के हित में उन्होंने फैसला दिया है और हमें उम्मीद है कि 15 तारीख तक का जो ये पहले चरण का प्रयोग है, इससे हम लोगों को एक सफिशिएंट जो है डाटा और सफिशिएंट इसके मूल्यांकन करने के लिए भविष्य के लिए हमें तथ्य मिलेंगे और 15 तारीख के बाद मूल्यांकन करके फिर आगे का निर्णय सरकार लेगी।
कोर्ट ने अपने आदेश में साफ किया है कि अगर सरकार इस आदेश को आगे बढ़ाना चाहती है तो उसे याचिकाकर्ताओं की तरफ से उठाए गए मुद्दों को भी ध्यान में रखना होगा। मामले की अगली सुनवाई 15 फरवरी को होगी। रविंद्र सिंह चौहान, Rajya Sabha TV.
उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी तीन दिन के केरल दौरे पर हैं। उपराष्ट्रपति ने सोमवार को कोट्टायम में K R Narayanan institute of visual science and arts में फिल्म संस्थान के उद्घाटन किया। इस मौके पर उन्होंने उम्मीद जताई कि ये फिल्म इंस्टीट्यूट अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय सिनेमा को नई पहचान दिलाएगा।
अपने तीन दिवसीय केरल दौरे के पहले दिन उपराष्ट्रपति कोट्टायम पहुँचे। यहाँ उन्होंने K R Narayanan Institute of Visual Science and Arts में फ़िल्म संस्थान का उद्घाटन किया। इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने कहा कि सिनेमा बदलाव का सशक्त माध्यम है और इसके ज़रिए कही गई बातों का असर आम जनमानस में होता है।
Cinema is a complex and a powerful art form. It is a form of popular entertainment, but it is also a mass communication media. Films can transmit political and social messages. They can provide catharsis and perspective and can open our eyes to new ways of thinking, feeling, and pursuing our lives.
इसके बाद उपराष्ट्रपति ने कोच्चि में टॉक एच पब्लिक के स्वर्ण जयंती समारोह में भी हिस्सा लिया। यहाँ उन्होंने कहा कि दूसरों की सेवा करने से बड़ा दुनिया में कोई सुख नहीं है। इस मौके पर केरल के राज्यपाल पी सदाशिवम भी मौजूद थे।
Mahatma Gandhi had said that the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. By choosing internationally to help others, one can redefine the nature of life of an individual. In helping others rather than seeking our own gain, we find greater freedom.
उपराष्ट्रपति आज मलप्पुरम और तिरुवनंतपुरम में कार्यक्रमों में शिरकत करेंगे। दौरे के तीसरे दिन उपराष्ट्रपति औपचारिक तौर पर केरल को पूर्ण प्राथमिक शिक्षा हासिल करने वाला देश का पहला राज्य घोषित करेंगे। सैयद कंबर अब्बास, Rajya Sabha TV.
इराक में आईएसआईएस आतंकवादियों ने एक शॉपिंग सेंटर पर हमला करके 18 लोगों की हत्या कर दी है। राजधानी बगदाद में हुए इस हमले में 50 लोगों के घायल होने की खबर है। इस बीच इराकी वायुसेना ने दावा किया है कि उसने अंबर और सलाउद्दीन प्रांत में आईएसआईएस के कई ठिकाने नष्ट कर दिए हैं।
पूर्वी बगदाद के शिया बहुल इलाके जदेदा में बंदूकधारियों ने एक शॉपिंग सेंटर पर हमला कर कुछ लोगों को बंधक बना लिया। सुरक्षा बलों ने इलाके को घेर कर इमारत पर धावा बोला। इस दौरान दो हमलावरों ने खुद को विस्फोट से उड़ा लिया, जिसमें कई बंधकों की मौत हो गई। 45 मिनट तक चली सुरक्षा बलों की कार्रवाई में दो बंदूकधारी मारे गए, जबकि चार अन्य को हिरासत में ले लिया गया। इसी दौरान यहाँ एक कार बम धमाका भी हुआ।
حسينا الا ناس مسلحة طبت علينا ببنادق وترمي طلقات وتصيح الله اكبر الله اكبر. عندنا واحد من جوارنا انقتل، عندنا عالم قامت تدخل علينا المحلات. فقام ما يرحمهم يدخل وراهم ويرمي عليهم طلقات.
हमले की ज़िम्मेदारी आईएसआईएस ने ली है। इधर इराकी वायुसेना ने सोमवार को फलूजा में आईएसआईएस के ठिकानों पर बमबारी की। इराकी वायुसेना ने दावा किया है कि सलाउद्दीन प्रांत में भी आईएसआईएस के कई ठिकाने खत्म कर दिए गए हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी को फीफा के बैलन डी और सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के पुरस्कार से नवाजा गया है। स्विट्जरलैंड की ज्यूरिख में हुए समारोह 2015 में अमेरिका की कार्ली लॉयड को सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉलर और लुइस एनरिक को सर्वश्रेष्ठ कोच का अवार्ड दिया गया।
फुटबॉल के सबसे बड़े पुरस्कार समारोह बैलन डियोर में फुटबॉल जगत के दिग्गजों का जमावड़ा हुआ। हर कोई बेसब्री से इंतजार कर रहा था साल के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर की घोषणा का। इस बार मुकाबला था अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी, पुर्तगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो और ब्राजील के नेमार के बीच, लेकिन आखिर में मेसी बाजी मार गए। मेसी जहां अपनी जीत पर बेहद खुश नजर आए, तो वहीं नेमार थोड़े मायूस दिखे। दोनों ने पुरस्कारों की घोषणा के बाद कुछ इस तरह की प्रतिक्रियाएं दी।
Con, eh, con tranquilidad, disfrutándolo, eh, pensando siempre en, en que gracias al grupo y a mis compañeros estoy donde estoy, que gracias a todo lo que pudimos conseguir este año me tocó a mí.
Eh, tengo otro, otros objetivos de, de ganar títulos y de ayudar a mis, mis compañeros. Y luego el balón, eh, si, tiene, si tiene que vir, va a venir.
इनके अलावा अमेरिका की कार्ली लॉयड को सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉलर, अमेरिकी कोच जिल एलिस को सर्वश्रेष्ठ महिला कोच और लुइस एनरिक को पुरुष कोच के खिताब से नवाजा गया।
Yeah, it's, it's very rewarding. Uh, it's, it's a lot of hard work. It's a lot of tough times, frustrating times, but if you stay the course and you never lose sight of what you want to accomplish in life, it's, it's all possible.
Ballon d'Or पूरे साल सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को दिया जाता है। पिछले दो पुरस्कार पुर्तगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो के नाम रहे थे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
देश आज स्वामी विवेकानंद की एक सौ तिरपनवीं जयंती मना रहा है। इस मौके पर 12 जनवरी से 16 जनवरी के बीच नेशनल यूथ फेस्टिवल का आयोजन छत्तीसगढ़ में हो रहा है, जिसकी theme India youth skill and harmony है। स्वामी विवेकानंद ने विश्व बंधुत्व और शांति के भारतीय दर्शन के संदेश को पूरी दुनिया में पहुंचाया था।
Sisters and brothers of America.
अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका के शिकागो में हुई विश्व धर्म महासभा में स्वामी विवेकानंद का ये वही संदेश है, जिसके जरिए उन्होंने पूरे अमेरिका और यूरोप का दिल जीत लिया था। दुनिया भर में भारतीय संस्कृति को गौरव और सम्मान दिलाने वाले स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी अठारह को कोलकाता में हुआ था। उनका वास्तविक नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। नवंबर 1881 में रामकृष्ण परमहंस से मुलाकात के बाद वो आध्यात्मिकता की ओर चल दिए। 25 साल की आयु में उन्होंने संन्यास ले लिया और पैदल ही पूरे भारतवर्ष की यात्रा की। 4 जुलाई 1902 में उन्होंने महासमाधि ले ली।
स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन के ज़रिए भारतीय संस्कृति के विश्व बंधुत्व और मानव सेवा के मूल्यों को दुनिया भर के लोगों के बीच पहुँचाने में अहम योगदान दिया। विवेकानंद युवा भारत के प्रतीक के तौर पर भी जाने जाते हैं। युवाओं के बीच उनके विचार बेहद लोकप्रिय हैं। आतंक और हिंसा से करा रही दुनिया में शांति और अमन के उनके संदेश की प्रासंगिकता और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। Bureau report, Rajya Sabha TV. और बात क्रिकेट की करते हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पाँच वनडे मैचों की सीरीज़ का पहला मैच आज पर्थ के वाका मैदान में खेला जा रहा है। भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। भारत का पहला विकेट जल्द गिर गया।
It's a good ball. You're seeing the pace from every side.
शिखर धवन नौ रन बनाकर आउट हो गए। भारत ने आठ ओवर में सैंतीस रन फ़िलहाल बना लिए हैं।
It's going.
बाएँ हाथ के तेज गेंदबाज बरिंदर सरन पहली बार टीम में उन्हें मौका दिया गया है।
Ball is for two from Rohit Sharma.
तो वहीं मनीष पांडे को मोहम्मद शमी की जगह टीम में शामिल किया गया है।
It's a very big, busy start from. It's not been short of action. Maybe Matthew.
और इसी के साथ फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आखिर में एक नज़र हेडलाइंस पर। पठानकोट हमले में मारे गए आतंकवादियों की पहचान के लिए एनआईए इंटरपोल से लेगी मदद। घटनास्थल से हथियार और मोबाइल फ़ोन बरामद। पाकिस्तान में संदिग्धों की धरपकड़ जारी। जम्मू कश्मीर में महबूबा मुफ्ती ने संभाला पीडीपी अध्यक्ष का पद। आज हो सकती है विधायक दल की बैठक। बीजेपी ने की पीडीपी से स्थिति साफ़ करने की मांग। सुप्रीम कोर्ट का बाल यौन शोषण के मामलों में सख्त सजा का सुझाव, कहा कड़ा कानून बनाने पर संसद करे विचार, पीड़ित बच्चे की तय हो परिभाषा। इराक में शॉपिंग सेंटर हमले में 18 लोगों की मौत, गोलीबारी और विस्फोट में 50 से ज़्यादा लोग घायल, आईएस ने ली हमले की ज़िम्मेदारी। और पर्थ में टॉस जीतकर टीम इंडिया का बल्लेबाजी का फैसला, शिखर धवन नौ रन बनाकर आउट, बरिंदर सरन और मनीष पांडे को टीम में जगह।